mango pie देखिए रेडी हो गई है। हमें 20 से 25 मिनट लगे बेक करने में 180 डिग्री पर। अब हम इसको इस स्टैंड से अलग कर देंगे। बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है, सिनेमन, मैंगो, इसको क्रस्ट तो बहुत ही क्रिस्पी बना हुआ है इसका। आप इसे गरम-गरम भी खा सकते हैं, ठंडा-ठंडा भी खा सकते हैं, जैसा चाहें।
नमस्कार, sneha की रसोई में आपका स्वागत है। तो चलिए बनाते हैं mango pie.
चलिए सबसे पहले हम आटे की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए हमने लिया है 2 कप maida, इसको हमने छान लिया है। इसमें हम डालेंगे 1 कप मक्खन। ये मक्खन जो है ठंडा है और घर का बना हुआ मक्खन है। हम इसको अच्छे से हाथ से मसल मसल के मिला लेंगे इसमें अच्छे से। मक्खन देखिए मिल गया है। इस तरह मुट्ठी भी बनने लगी है। अब हम इसको ठंडे पानी से सानेंगे। फ्रिज का ठंडा पानी लेंगे, एकदम चिल्ड वाटर, उससे ही हम इसको गूँथ लेंगे कड़क आटा धीरे धीरे करके छींटे देते हुए सानते जाएंगे। इस तरह देखिए आटा तैयार हो गया है। अब हम इसको थोड़ी देर जब तक उसका अंदर का फीलिंग बनाते हैं तब तक के लिए साइड में करके रख देंगे। चलिए अब हम इसका फिलिंग तैयार करते हैं। इसके लिए हमने एक तोतापुरी आम काट के रखा है, मीडियम साइज़ का आम था। उसमें हम डालेंगे 1 चम्मच चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच दालचीनी पाउडर, 1 चम्मच maida। हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। इस तरह हमने इसका मिश्रण तैयार कर लिया है आम का। अब हम ये आटा लेंगे और इसके 3 पेड़े बना देंगे इक्वल साइज़ के, इस तरह। इस तरह 3 पेड़े बनाने के बाद हम इनको बेलेंगे। इस तरह हम एक कंटेनर ले लेंगे, उसको हमने ग्रीस कर लिया है और जो ये रोटी हमने बेली है इसको हम इसमें अच्छे से फैला देंगे।
इस तरह से एक रोटी फैला देंगे और दूसरी रोटी को हम पट्टियों में काट देंगे। इस तरह इक्वल पट्टियां कटनी चाहिए। इस तरह से पट्टियां काटने के बाद हम इसके अंदर पहले फिलिंग भर देंगे। ये आम भरने के बाद हम एक इस तरह का ग्लास रख लेंगे सेंटर में और फिर इसको फिल करते जाएंगे इस तरह। इस तरह पूरा कवर हो गया है। अब हम इसको ग्लास को निकाल देंगे। बहुत ही प्यार से निकालना है, झटका नहीं देना है। वाह, खूब अच्छा पैटर्न आया है। अभी जो ये एक्स्ट्रा पट्टियां हैं इनको हम ऐसे दबा के और काट लेंगे। एक स्ट्रिप्स इस तरह लेके उसको हम इस तरह बैंड करेंगे और इसके चारों ओर लगा देंगे। अब ये जो थोड़े से आम के पीस बचे थे इनको हम इसमें सेंटर में डाल देंगे। अब हम इसको प्री हीट ओवन में बेक करने के लिए रखेंगे 180 डिग्री पर 15 से 20 मिनट के लिए। mango pie देखिए रेडी हो गई है। हमें 20 से 25 मिनट लगे बेक करने में 180 डिग्री पर। अब हम इसको इस स्टैंड से अलग कर देंगे। बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है, सिनेमन, Mango.
इसको क्रस्ट तो बहुत ही क्रिस्पी बना हुआ है इसका। आप इसे गरम-गरम भी खा सकते हैं, ठंडा-ठंडा भी खा सकते हैं, जैसा चाहें।
तो आपको हमारी ये रेसिपी कैसे लगी mango pie की, कृपया कमेंट करना, लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। आप भी बनाइए, खाइए और बताइए आपकी कैसी बनी, आपको कैसी लगी। आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। धन्यवाद।